गुड मॉनिंग, गुड आटरनून, गुड इवनिंग फ्रेंड्स मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल इंग्लिश विद्रोहित इस चैनल पर हम आपके लिए लाते हैं मोटिवेशनल, एजुकेशनल और इंग्लिश लर्निंग वीडियो ये सीखते हैं और फर्स्ट मॉरल इज शुद और सेकेंड का परयोग कहां करते हैं फ्रेंड्स शुद का परयोग वहां किया जाता है जहां आपके सिंटेंस में वर्ब के साथ चाहिए शब्द आ जाए और आप उस सिंटेंस में किसी को सलाह दे रहे हो या कोई वेक्ति किसी को कोई सला दे रहा हो जैसे कि हमारा example है first तुम्हें रोज दो घंटे पढ़ना चाहिए हम किसी वेक्ति को बोल रहे हैं किसी student को बोल रहे हैं कि भाई तुम्हें रोज दो घंटे पढ़ना चाहिए हम उसे एक सला दे रहे हैं हमारे sentence में पढ़ना एक verb है और verb के बाद चाहिए शब्द आया हुआ है यानि कि should को लगाने की ये सारी conditions इसमें आ रही है verb के साथ चाहिए भी आ रहा है और कौल किसी को सला भी दे रहा है तो आईए देखते है rule क्या होता है model verb का subject plus model verb plus verb की first form plus object हमेशा आप model verb में verb की first form का use करेंगे ठीक है sentence बना हमारा you should study daily two hours you कौन है हमारा subject है you model verb क्या है हमारी यहाँ पर should और verb की first form है study you should study daily two hours हमारा पहला sentence बना क्योंकि हम किसी को सला दे रहे हैं आए दूसरा sentence देखते हैं तुम्हें समय पर दवाई जरूर लेनी चाहिए जरूर के साथ चाहिए आ रहा है तो जरूर के साथ चाहिए जब आता है verb के साथ तो हम must का use करते हैं तुम्हें समय पर दवाई जरूर लेनी चाहिए you must take medicine on time you हमारा subject हो गया must हमारी model verb हो गई take verb की first form and this is our object you must take medicine on time तीसरा sentence एकते हैं तुम्हें अपने मातापिता की सेवा करनी चाहिए यह हमारा एक करतव्वे है हमारी एक जिम्मेदारी है तो अगर आपके sentence के last में verb के साथ चाहिए आ रहा है और करतव्वे की sense आ रही है तो आपको ought to का use करना है हाला कि आज कल ought to की जगह modern English में should का ही ज़्यादा यूज होता है लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ought to कहां यूज किया जाता है तो मैं अपने मातापिता की सेवा करनी चाहिए यह आपकी जिम्मेदारी है आपका करतव्वे है इसलिए हमने आपका you ought to serve your parents लिखा है अब यह सभी sentence हमारे simple formation के हैं यानि कि affirmative हैं अगर आपको negative sentence बनाना है तो एक simple सा formula हम हर बार अपनी वीडियो में बोलते हैं कि आपको जो not है वो third place पर लगाना होता है तो you should not study daily for two hours you must not take medicine on time you ought to serve, you ought not to serve your parents if you want to make negative sentence it's very easy you have to use not at the third place, simple and if you want to make sentence interrogative you will have to use the model verb first of all before subject ठीक है? तो I think should, must and not to आपको च्छी से समझ में आ गया होगा हम, ओके तो इस वीडियो को आप दो तीन बार देख लेना आपको च्छी से समझ में आ जाएगा फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं I will try to solve that Thank you, bye-bye तो दोस्तों सब्सक्राइब करें शेर करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इस वीडियो से फायता उठा सकें और नीचे कमेंट करके हमें जुरूर बताएं कि इस वीडियो आपको कैसी लगी ताकि हम और मेहनत करें और बेटर वीडियोस आपके लिए लाते रहें तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो में नई एनरजी और नई जोस के साथ थैंक्स पर वाचिंग बबाई